साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीनों फॉर्मेट टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान कर दिया गया है। साउथ अफ्रीका दौरे पर rohit sharma और virat kohli white ball cricket यानी वनडे और टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं खेलेंगे। ऐसे में यह माना जा रहा है कि T20 World cup 2024 में संभवतः ये दोनों खिलाड़ी नहीं खेलेंगे। दरअसल इन दोनों ही खिलाड़ियों ने बीसीसीआई से अनुरोध किया था कि वह इस दौरे पर टी ट्वेंटी और वनडे नहीं खेलना चाहते हैं, जिसे मान लिया गया। सूर्य कुमार यादव यानी स्काई साउथ अफ्रीका दौरे पर भी टी ट्वेंटी के कप्तान होंगे। वहीं केएल राहुल वनडे में टीम का नेतृत्व करेंगे। rohit sharma red ball cricket यानी टेस्ट में टीम की कमाल संभालेंगे। वैसे virat kohli और rohit sharma इन दोनों ही दिग्गजों के टी ट्वेंटी और वनडे से बाहर होने में एक अहम सवाल उठ रहा है कि क्या ये दोनों दिग्गज अब आगे टी ट्वेंटी और वनडे नहीं खेलेंगे। खासकर सबसे बड़ा सवाल T20 World cup 2024 को लेकर है, जो चंद महीने दूर है। T20 World cup 2024 का आयोजन 3 जून से 30 जून तक वेस्टइंडीज और अमेरिका में होना है। इस T20 World cup से पहले टीम इंडिया को कुल 7 टी ट्वेंटी मुकाबले ही खेलना है। ऐसे में साउथ अफ्रीका दौरे से कोहली और rohit sharma के टी ट्वेंटी में ना होने से एक सीधा मतलब निकल रहा है कि ये दोनों ही खिलाड़ी अब नए खिलाड़ियों को मौका देना चाहते हैं। लेकिन इस पे मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि rohit sharma और virat kohli को T20 World cup खेलना चाहिए और 2023 के वनडे वर्ल्ड कप वाले टीम को ही जून में होने वाले T20 World cup खेलना चाहिए। तो दोस्तों, इस पे आपका क्या ओपिनियन है comment सेक्शन में जरूर बताएं।